Hi friends, welcome again. Now we are discussing about the seals, scripts and weight for the MCQ purpose. तो देखो पहली लाइन में बड़का सा एक एमसीक्यू बन रहा है। Seals and sealings were used to facilitate long distance communication. MCQ में पूछा जाए लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए किसको यूज किया जाता था? Option A seal, option B sealing, option D writing, option A both A and B. तो सिंपल सा है। तो देखो सील्स या सीलिंग है ना, सील से ही तो सीलिंग बनेगी ना। ये देखो बेसिकली इस पिक्चर में दिखा रखी है ना, ये एक सील की सीलिंग दिखा रखी है। ओके, तो लॉन्ग लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन में कैसे काम आती थी? तो बेसिकली देखो इस पे देखो ये एक सील होती थी, उस सील को जो मान लीजिए मिट्टी वगैरह होती थी, चिकनी मिट्टी होती थी, क्ले होती थी, उसके ऊपर जो गीली क्ले होती है उसके ऊपर उस सील को दबा दिया जाता था। तो सील के जो इम्प्रेशन होते थे वो इस क्ले के ऊपर छप जाते थे। इसको बोलते हैं सीलिंग प्रोसेस। अभी इसके ऊपर हमें तो इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो ये लेखन कला इसका मीनिंग नहीं पता है, लेकिन बेसिकली मानते हैं कि वो लोग जो थे उनको तो पता होगा। तो इसके दो पर्पज होते थे। पहला तो इससे जो ये लिखा हुआ है ना, ये मैसेज सामने वाले व्यक्ति के पास पहुंच जाता था। दूसरा पर्पज क्या होता था कि देखिए मान लीजिए कि मान लो कि आपका ये सामान का एक बोरा है, ठीक है, ये वाला हो गया, ओके, और इसका मुंह आपने इधर से बंद कर दिया और ऊपर से एक रस्सी से इसको बंद कर दिया और रस्सी के ऊपर इस प्रकार की एक सीलिंग कर दी, और यदि सीलिंग मान लीजिए बिना किसी टूट फूट के सामने वाले पार्टी के पास पहुंच गई तो इससे हमें पता चल जाएगा कि भैया इस सामान के साथ कोई भी छेड़छाड़ नहीं की गई है। जैसे मॉडर्न टाइम में हम करते हैं ना, कॉन्फिडेंशियल पेपर होते हैं, उनके ऊपर जो सील करके उनको भेजते हैं, वो रेड कलर की सील आपने देखी होगी जो लाख का हम यूज करते हैं, ठीक है। तो उसी प्रकार की सीलिंग का लिए पर्पज के लिए यूज होता था, तो सील का ये यूज होता था। Okay, if the bag reached with its sealing intact it means that it had not been tampered. कि यदि यदि बैग है वो सीलिंग के साथ पहुंच जाता था तो ये मान लिया जाता था उसको टेम्पर्ड नहीं किया गया, मतलब उसके कोई छेड़खानी नहीं की गई है। इसके अलावा ये सामने वाले की आइडेंटिटी भी शायद भेज देती थी कि भैया भेजने वाला अपनी अलग अलग इस प्रकार की सील, यूनिक सील का यूज़ करता होगा, तो उससे ये पता चल जाता था सील को देखते हुए कि ये पर्टिकुलर सामान ए पार्टी से आया है, ये पार्टी बी से आया है, ये पार्टी सी से आया है, और इन मैसेज के द्वारा कुछ ना कुछ कम्युनिकेशन भी वहाँ पे होता होगा। तो इसलिए seals and sealings were used to facilitate the long distance communication. Okay, और क्या यूज़ था वो हम देखते हैं। इनकी जो ये स्क्रिप्ट है उसको एनगेमेटिक स्क्रिप्ट बोलते हैं। तो पहला दो फीचर्स है। पहला तो ये कि देखो हम कहाँ से लिखते हैं, मैं लिखता हूँ ऐसे, आप भी ऐसे लिखते हो ए बी सी डी या क ख ग घ है। तो हम कहाँ से लिखते हैं, हम लेफ्ट साइड से राइट साइड की ओर लिखते हैं। हम यहाँ लेफ्ट से शुरू करते हैं अपने कॉपी में और राइट तक जाते हैं, ठीक है, ओके। और हमारी नोटबुक्स में आप देखोगे तो इस साइड में हम मार्जिन छूटा रहता है, तो हम यहाँ से शुरू करते हैं और यहाँ तक जाते हैं। लेकिन ये लोग लिखते थे नहीं, ये लोग क्या करते थे, राइट से लिखना शुरू करते थे और लेफ्ट की साइड आते थे।
यानी इनकी पहली लाइन वो कैसे लिखते थे होंगे, ये इधर से A B C D E इस प्रकार से राइट से लेफ्ट लिखते होंगे। तो पहला तो भैया इनकी लेखन कला का सबसे इंपॉर्टेंट ये कि हमसे अपोजिट तरीका होता था इनका लिखने का। हम लेफ्ट से राइट लिखते हैं, वो राइट से लेफ्ट लिखते थे, ठीक है। दूसरा, इनके जो अल्फ़ाबेट्स वगैरह जो भी होते थे वो बहुत ही यूनिक होते थे। उनका मीनिंग क्या था वो हमें भी, हमें भी, हमें अभी भी नहीं पता है। ओके, अब इसमें देखो बेसिकली हड़प्पन सील्स है वो लाइंस ऑफ राइटिंग होती थी, probably containing name and title of the owner वगैरह का भी होता होगा। इस पर सील के ऊपर जो नाम होता था, ले साथ ही एक जनरल का मोटिव भी बना होता था। सील के ऊपर क्या क्या चीज़ होती थी वो हमने पहले पेज में ही पढ़ लिया था कि सील के ऊपर एक एनिमल की पिक्चर बनी होती थी, कुछ पिक्चर्स राइटिंग होती थी और ये सब चीज़ें उसके ऊपर रहती थी। लेकिन उसका जो मीनिंग है वो अभी भी could not read, अभी भी इसको पढ़ा नहीं जा सका है, ठीक है। सबसे लंबा जो इंस्क्रिप्शन यहाँ पे मिला है उसके अंदर 26 निशान मिले हैं, 26 signs. Okay, the script remains the undiscriminated का मतलब अभी भी ये अबूझ है, रहस्यमय है। और इसमें टोटल जो सारे इधर उधर के मिला के देखोगे ना तो लगभग 375 से 400 के आसपास साइंस हैं। यानी कि जैसे हमारे इंग्लिश अल्फ़ाबेट में 26 साइंस आप बात करोगे, हिंदी में बात करोगे तो कॉन्सोनेंट्स और वोवल को मिला के आप देखोगे तो यहाँ पे देखो साइंस हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, थर्टी फाइव, थ्री सेवेंटी फाइव से 400 के आसपास हैं। सबसे बड़ा जो इंस्क्रिप्शन हमारे पास है उसमें 26 डिफरेंट डिफरेंट साइंस हैं वो बने हुए हैं। ओके, जो स्क्रिप्ट है वो राइट टू लेफ्ट लिखी जाती थी भैया, राइट से शुरू करते थे, लेफ्ट की साइड में आते थे, ठीक है। और इन्फॉर्मेशन यदि यहाँ से हम देखें तो और कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ से, और कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ से नहीं है, हैं? अब वेट की यदि हम बात करें तो वेट है ना, वो जिस पत्थर से वेट स्टोन जो होता था वो इस प्रकार की शेप में, घनाकार शेप में होता था, ठीक है। इस टाइप से इधर इधर निकालोगे तो ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे और ये इधर, ठीक है। तो ये जो जिस पत्थर से बना होता था उस स्टोन का नाम था चर्ट। चर्ट नाम के पत्थर से बना होता था, जनरली क्यूबिकल शेप में होता था। दोनों चीज़ें याद रखिएगा। इसके ऊपर कोई मार्किंग नहीं होती थी, लेकिन जैसे हमारे यहाँ होता है ना, 100 ग्राम का वेट है तो 100 ग्राम लिखा होगा, 50 ग्राम का तो 50 लिखा होगा, हाफ एंड के जी है तो 500 लिखा होगा, 1 के जी वाले पे 1 के जी लिखा होगा, 2 के जी वाले पे 2 के जी। तो यहाँ पे भैया ऐसा कोई नाम नहीं होता था। एमसीक्यू में 3-4 स्टेटमेंट दे देंगे वेट से रिलेटेड और आप कहीं आज का वेट सिस्टम है उसके अकॉर्डिंग आंसर टाप आओ तो ये गलत हो जाएगा। नो मार्किंग, किसी प्रकार की कोई मार्किंग नहीं होती थी। चर्ट नाम के पत्थर से बना होता था। शेप है, इसकी जो शेप है वो क्यूबिकल शेप में होती थी, ठीक है।
दूसरा जो वेट का जो इंपॉर्टेंट पिक्चर है वो जो डोमिन जिन डोमिनेंस डोमिनेटर को फॉलो करता था वो वेट के जो डोमिनेटर्स थे वो नॉर्मली बाइनरी सिस्टम के थे। यानी मान लीजिए सबसे छोटा वेट वन वाला है तो अगला टू होगा, फोर होगा, इस प्रकार से था। वन फिर टू फिर फोर एट सिक्स फिर sixteen thirty two sixty four one one two two five six five one two one zero two four, इस प्रकार से ये डोमिनेटर्स होते होते बारह आठ सौ तक पूरा वेट सिस्टम काम कर रहा था। ओके, और ये डोमिनेटर्स थे वो डेसिमल सिस्टम को फॉलो करते थे भैया, ठीक है। तो हाईएस्ट डोमिनेटर का याद रखिएगा बारह आठ सौ है, ट्वेल्व हंड्रेड एट हंड्रेड वाला, ठीक है। द स्मॉलर वेट्स भी शायद यूज करते होंगे ज्वेलरी और BRICS के लिए। Metal seal pan also been found, metal से बने हुए जो स्केल पान है वो भी मिले हुए हैं, स्केल यानी नापने के लिए जो होता है ये भी वहाँ पे मिला है हमें, ठीक है, मीटर सेंटीमीटर वाला। ओके, अब अगली बात करें कि भैया एंशिएंट अथॉरिटी कौन थी, यहाँ राजा रानी कौन था, शासन कौन करता था, उसके बारे में यदि हम बात करें तो शासन संचालन के लिए अभी तक हमारे पास कोई देखो कॉन्क्रीट प्रूफ कुछ भी नहीं है, क्योंकि यहाँ की जो रिटर्न इन्फॉर्मेशन है उसका मीनिंग हमें पता नहीं है। तो नॉर्मली लोग है ना देखो बाकी बाकी सिविलाइजेशन से फिर कंपेयर करना शुरू करते हैं। तो नॉर्मली बेसिकली आप देखोगे कि इसके कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन में आप देखोगे मोहनजोदारो वगैरह, ये जो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन है, इजिप्ट वाली सिविलाइजेशन है, यहाँ पे राजा रानी वाला सिस्टम था। तो ज़्यादातर लोगों का मानना है, लेकिन हमारे पास कॉन्क्रेंट एविडेंस नहीं है। दोबारा बात बोल रहा हूँ, कॉन्क्रेंट एविडेंस क्या है वी डोंट नो. ये पिक्चर हमें एक स्कल्पचर मिली है जिसको नॉर्मली प्रीस्ट किंग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। प्रीस्ट किंग जानते हो ना, राजा, क्योंकि नॉर्मली मेसोपोटामिया में यदि आप देखोगे तो टेम्पल्स वगैरह में बहुत इंपॉर्टेंट थे, तो उसी से रिलेटेड इसको प्रीस्ट किंग की संज्ञा दी गई है। Okay, there are indications of complex decision being taken implement. देखो हड़प्पन सोसाइटी में ये तो हमें पता है कि वहाँ पे यार बहुत सारे कॉम्प्लेक्स डिसीजन लिए जाते होंगे और उनको इम्प्लीमेंट भी करवाता होगा, क्योंकि देखो आदमी है तो वो तो हमेशा से बदमाश रहा है। जैसे मॉडर्न टाइम में आप देखोगे कि आदमी जहाँ इच्छा होती है वहाँ घर बनाता है, इंक्रोचमेंट करता है, अपना कूड़ा बाहर फेंकता रहता है, ये सारी चीज़ रही होंगी। लेकिन हड़प्पा का पूरा सिस्टम को देखोगे ना तो जितना यूनिक उनका अर्बन सिस्टम है, सब जगह पे एक ही टाइप की ईंटों का यूज़ किया गया है, चाहे वो राजस्थान में हो, गुजरात में हो, पाकिस्तान के इलाके में हो, वो ईंटों का जो प्रपोर्शन है वो सेम है। सारे शहर हैं उनको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। तो इन सब चीज़ों को करवाने के लिए कोई ना कोई अथॉरिटी तो ज़रूर रही होगी जो इन सारी चीज़ों को वहाँ पे इम्प्लीमेंट करवा रही होगी, क्योंकि इतने कॉम्प्लेक्स डिसीजन लिए जा रहे हैं तो उसके लिए पर्टिकुलर कोई ना कोई एक अथॉरिटी ज़रूर होनी चाहिए, ठीक है। फॉर एग्जांपल देखो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी यूनिफॉर्मिटी मिलती है। यूनिफॉर्मिटी का मतलब है कि सब जगह एक रूपता है, चाहे उनकी वेट सिस्टम को आप देखो, चाहे वहाँ पे आप देखोगे कि जो BRICS वाला सिस्टम है वो देखोगे, हर चीज़ में एक रूपता आपको मिलेगी, सील्स के अंदर, वेट्स में, BRICS में, तो ये स, या पोट्री के अंदर भी आपको एक रूपता देखने को मिलेगी, यूनिफॉर्मिटी मिलेगी। तो यानी कि इन सब चीज़ों को करवाने के लिए कोई ना कोई अथॉरिटी वहाँ पे ज़रूर रही होगी। Okay, इसके अलावा आप देखोगे कि कुछ ऐसे सेंटर हैं जहाँ पर केवल अलग अलग प्रकार के beads वगैरह बन रहे हैं, कुछ सेंटर हैं जहाँ पर अलग अलग आर्टिफैक्ट्स बन रहे हैं और उसके बाद उसको अलग अलग जगह पे सप्लाई किया जा रहा है। तो ये सारे काम को हैंडल करने के लिए भी कोई ना कोई अथॉरिटी ज़रूर वहाँ पे हो रही होगी। इसके अलावा आप देखोगे कि स्पेसिफिक रीजन्स के अकॉर्डिंग स्पेसिफिक लोकेशंस में अलग अलग सेटलमेंट्स बने हुए हैं कि भाई लापस लाजुली चाहिए तो अफगानिस्तान में एक सेटलमेंट उन्होंने बना दिया, ये इधर से हमें समुद्र से व्यापार करना है तो उन्होंने लोथल वगैरह में एक सेटलमेंट बना लिया, इधर beads वगैरह अच्छे मिलते हैं तो उन्होंने आपके ये इस साइड में जो आपका चंदूआरो वहाँ पे एक सेटलमेंट को खड़ा कर दिया। तो यानी एक वेरियस लोकेशंस को उन्होंने अपनी अपनी अकॉर्डिंग उन्होंने किया है। साथ ही कंस्ट्रक्शन के लिए बहुत ही मैसिव वॉल्स वगैरह बनी है, प्लेटफॉर्म्स बनी है। तो हु ऑर्गेनाइज दीज एक्टिविटी, देखो जितना क्वेश्चन मार्क आगे लगा हुआ है ना, आंसर भी क्वेश्चन मार्क में ही है, वी डोंट नो, ओके। लेकिन फिर भी जो आर्कियोलॉजिस्ट है उन्होंने अलग अलग जो विद्वान हैं उन्होंने स्कॉलर्स हैं उन्होंने अलग अलग कुछ थ्योरीज दी हैं। उस थ्योरीज की यदि हम बात करें तो देखो हम बात कर सकते हैं, ये प्रीस्ट किंग की मूर्ति याद रखिएगा, एमसीक्यू में आपके पिक्चर भी पहचाननी आती है तो याद रखिएगा प्रीस्ट किंग है, ओके। तो आर्कियोलॉजिस्ट से देखो ये सिंपल सा इसने भी बोल दिया कि आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड्स हैं, they provide no immediate answer, उनसे हमें कोई भी ऐसा आंसर नहीं मिलता है, ओके। अब नॉर्मली आर्कियोलॉजिस्ट का मानना है कि देखो मोहनजोदारो में है ना जो एक बड़ा सा जो पैलेस मिला है, जो बड़ी सी बिल्डिंग बनी है, ये किसी राजा का महल रहा होगा, उसी के पास वो आपका वो भी मिला है जो इस, इस बाथिंग बाथिंग वाला जो ग्रेट बाथ मिला है, तो ये कोई राजा रिचुअल्स वगैरह के लिए यूज़ करता होगा। तो एक स्टोन स्टेचू, जो ये स्टेचू जिसकी पिक्चर है two point one point three में दिखाई गई, एक स्टोन स्टेचू मिली है जिसके उन्होंने प्रीस्ट किंग का नाम दिया है। दिस इज बिकॉज कि अब इसको देखो ये रीजनिंग और अजर्सन वाले में पूछ सकते हैं ये सवाल, अजर्सन रीजनिंग वाले में कि पहला वो पूछ लेगा कि stone statue was labelled and continues to be known as the priest king, कि मोहनजोदड़ो में एक स्टोन स्टेचू मिली है जिसको कि प्रीस्ट किंग के नाम से जाना जाता है, ये होगा इस आपका अजर्सन। अब रीजनिंग में क्या दे सकता है वो, this is because archaeologist were familiar with the Mesopotamian history and its priest king and have found parallels in the Indus region. कि भी आर्कियोलॉजिस्ट ने इसको प्रीस्ट किंग इसलिए बोला क्योंकि देखो हम जिस चीज़ के बारे में जानते हैं उससे ही कंपेरिजन करेंगे ना। तो उस समय आर्कियोलॉजिस्ट हैं वो उन्होंने, उनका ये मानना था कि मेसोपोटामिया की जो सिविलाइजेशन है वो इसी की पैरेलल एक सिविलाइजेशन थी, तो वहाँ पे जो राजा था उसको प्रीस्ट किंग बोलते थे। तो ये, ये यहाँ पे जो मूर्ति मिली है ये भी यहाँ के राजा की रही होगी, इसलिए इसको उन्होंने प्रीस्ट किंग का नाम दे दिया। But as we will see in the ritual practices of the Harappan civilization are not well understood yet, not there any means of knowing performed those also held the political power. लेकिन फिर भी हमें ये नहीं पता कि वहाँ पे पॉलिटिकल पावर किसके पास थी, रिचुअल्स कौन करता था, ना ही उनके रिलीजियस प्रैक्टिस को अभी तक ढंग से हम समझ पाए हैं। तो इसलिए हम कॉन्क्रेंट रूप से कुछ नहीं बता सकते कि वहाँ पे कौन सी अथॉरिटी रही होगी, ओके।
अगला कुछ लॉजिक उन्होंने ये दिया है कि सम आर्कियोलॉजिस्ट ने ये लॉजिक दिया है कि that Harappan society had no rulers. कुछ लोगों का ये मानना है कि हड़प्पन सोसाइटी में कोई रूलर्स होते नहीं थे और सभी लोग हैं वो इक्वल स्टेटस वाले थे, यानी हर व्यक्ति आपस में बराबर था, वहाँ पे कोई राजा रानी वाला सिस्टम नहीं था, ठीक है। कुछ अदर्स ने बोला कि there was no single rulers but several. कुछ लोगों का ये मानना है कि वहाँ पे कोई एक सिंगल रूलर नहीं था बल्कि बहुत सारे अलग अलग राजा थे, जैसे हड़प्पा का एक अलग राजा होगा, मोहनजोदड़ो का एक होगा, धोलावीरा का अपना राजा होगा, लोथल का अपना राजा रहा होगा, चंदूहारो का अपना राजा रहा होगा, ससोरतुगई का अपना होगा, कालीबंगा का अलग होगा, बनवाली का एक अलग राजा होगा। इस प्रकार से उन्होंने बोला कि वहाँ पर देर वर तो तीन टाइप के सिस्टम हो गए। एक का ये बोलना है कि वहाँ पे प्रिस्ट किंग टाइप से जैसा मोहनजोदड़ो ये मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन में उसी प्रकार का राजा रहा होगा जिसको उन्होंने प्रिस्ट किंग का नाम दिया है। कुछ स्कॉलर्स का ये मानना है कि वहाँ पे कोई राजा नहीं था, each and every one was equal, एक इक्वल स्टेटस को वो लोग एंजॉय कर रहे थे। कुछ लोगों का ये मानना था कि वहाँ पर सिंगल रूलर नहीं था बल्कि there were different rulers. Okay, Yet others argue that there was a single state and given the similarity in artifacts, the evidence of the plant, sometimes the standardization ratio brick size. लेकिन फिर भी ज़्यादातर का ये मानना है कि वहाँ पर एक ही राजा रहा होगा, क्योंकि देखो एक ही राजा है वो इसी के लिए पॉसिबल था कि वो सेटलमेंट्स में जो एक रूपता है वो कायम रख पाता है। जैसी BRICS वहाँ पे यूज हुई है वो उनको पूरे स्टेट, पूरे रीजन में एक ही, पूरे सिविलाइजेशन में एक ही टाइप के BRICS का यूज हुआ है, पूरे सिविलाइजेशन में एक ही टाइप का वेट सिस्टम है, पूरे सिविलाइजेशन में एक ही टाइप के ऑर्नामेंट्स बन रहे हैं, एक ही टाइप के लोग बर्तनों का यूज़ कर रहे हैं। तो इसलिए माना जाता है कि ये पूरा सिविलाइजेशन शायद एक ही राजा के अधीन रहा होगा। But still it is there is no concrete evidence, केवल अनुमान है, ओनली ठीक है। ओके, चलो बाकी का रेस्ट हम अगले चैप्टर में कंक्लूड।